नीट पेपर लीक मामले में TV9 भारतवर्ष ने कई अहम खुलासे किए हैं और उन खुलासों ने न सिर्फ पुलिस को बल्कि इस पूरे मामले की तफ्तीश करने वाली विशेष टीम को भी एक नई राह, नई दिशा दिखलाई है। हर उस ठिकाने तक हम पहुंचे हैं, हर उस बात तक, इस गैंग के चाहे वो सरगना हो, चाहे वो नीचे का व्यक्ति हो, कोई राइट हैंड हो, कोई लेफ्ट हैंड हो, कोई मुखिया हो, कोई मंत्री जी हो या फिर संतरी हो, हर बात को हमने दिखलाई है, सबको एक्सपोज किया है, हर ठिकाने तक हम पहुंचे हैं। लेकिन आज TV9 भारतवर्ष वहां पहुंचा है जहां तक किसी कैमरे की पहुंच नहीं हुई। सिर्फ सुना गया, लिखा गया कि इस गैंग का कोई सेफ हाउस है। ये जो सॉल्वर गैंग है उसका एक सेफ हाउस है। तो TV9 भारतवर्ष के कैमरे पर आप देखिए, इस सॉल्वर गैंग का ये है सेफ हाउस। इसे लर्न प्ले स्कूल का नाम दिया गया है, लर्न बॉयज हॉस्टल कहा गया है, लेकिन ना तो यहाँ कोई हॉस्टल है, ना ही यहाँ कोई प्ले स्कूल है। ये बहुत दुर्गम इलाका है, ये पटना का आउटर इलाका जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, अंडर और बहुत स्थान, ये माकूल जगह गैंग के लिए जो अवैध कारोबार करते हैं, जो अवैध काम करते हैं, उनके लिए ये वाकई बहुत सेफ इलाका, सेफ हाउस। लिहाजा यहाँ पर, और यहाँ पर हम क्यों पहुँचे हैं, इसलिए क्योंकि यही वो सॉल्वर गैंग का सेफ हाउस है जहाँ पर 4 और 5 मई की दरमियानी रात 20 से 25 नीट के परीक्षार्थियों को रखकर पूरी रात उन्हें नीट का पेपर दिया गया आंसर सहित, और यहीं पर तमाम छात्र यहाँ पर नीट के क्वेश्चन और पेपर को रटते रहे और उसके बाद से 5 मई की सुबह सभी छात्रों को यहीं से परीक्षा केंद्र ले जाया गया। एक बार आप देखिए क्या है अंदर, ताले लगे हुए हैं, 7 तालों में बंद ये 2 मंजिला मकान जो कि प्रभात रंजन मुखिया का है। प्रभात रंजन मुखिया नगर नौसा, नालंदा के नगर नौसा से सटे हुए दनियावा का मुखिया रहा है। नगर नौसा मैं इसलिए नाम ले रहा हूं क्योंकि नालंदा के नगर नौसा का ही रहने वाला है संजीव मुखिया, और संजीव मुखिया के गांव नगर नौसा के बगल के दनियावा का मुखिया रहा है ये जो प्रभात रंजन है, और ये प्रभात रंजन मुखिया का मकान है। यानी कि ये पूरा मकान, पूरा लिंक किस तरह से नालंदा से जुड़ा हुआ है। संजीव मुखिया नालंदा का, उसके बगल का प्रभात रंजन, चिंटू और पिंटू नालंदा का, राकेश उर्फ रॉकी नालंदा का, यानी ये पूरा नालंदा का ये जो लिंक है। लेकिन इस सेफ हाउस को इस इलाके में रखा गया था जहां पर कुछ मकान के बनते हुए चिन्ह आपको दिखेंगे। यहाँ पर आबादी बहुत कम दिखेगी, लोग बहुत कम दिखेंगे। ये मोहल्ला अभी बस ही रहा है, अभी बन ही रहा है। और इस इलाके में, इस दुर्गम इलाके में, इस दुरूह इलाके में, इस ढके छिपे इलाके में यहाँ पर बनाया गया है सेफ हाउस, जो इस सॉल्वर गैंग के लोगों ने ये बनाया है। यहाँ पर अगर आप अंदर देखें यहाँ तो एक ट्रेडमिल आपको दिखेगा, कुछ कुर्सियाँ देखेंगी, कुछ अन्य घरेलू यहाँ पर सामान आपको दिखेंगे यहाँ पर। यानी कि यदा कदा इसका इस्तेमाल होता रहा है। जिस तरीके से धूल और गर्त यहाँ पे आपको जमा हुआ दिखेगा, इसका मतलब है कि इसका इस्तेमाल किस तरीके से, हालांकि ऊपरी तल्ले पर एक आशुतोष नाम का व्यक्ति अपनी परिवार के साथ रहता आया है, लेकिन फ़िलहाल वो भी यहाँ पे नदारद है। लेकिन इस इलाके के किसी को भी ये पता नहीं है, ये इल्म नहीं है कि इस इलाके में प्ले स्कूल जैसी कोई संस्था, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन भी है जहां प्ले स्कूल चलता रहा है। कम से कम पिछले दो साल में ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है कि यहां पर कोई स्कूल है या फिर कोई बॉयज हॉस्टल है, यहां पर कुछ बच्चे पढ़ते आते रहे हैं। लेकिन यहां रात और सुबह के समय में जो ढके हुए छुपे हुए जो समय है, उसी समय में बच्चों को यहाँ पर लाया जाता रहा है और यहाँ पर अवैध कारोबार यानी कि पेपर लीक से जुड़ा हुआ जो पूरा ये धंधा है, ये गैंग का जो काम है। लेकिन अब TV9 भारतवर्ष ने जो ये तस्वीर सामने रखी है, अब यहाँ पर वो जले हुए जो क्वेश्चन पेपर का जो हिस्सा है वो भी यहीं से बरामद हुआ था। लेकिन अब इस बात की भी जांच हो रही है कि क्या सिर्फ नीट पेपर लीक मामले में ही सॉल्वर गैंग ने इसे सेफ हाउस के रूप में इस्तेमाल किया, या फिर ये जो पूरा गैंग है और पूरे गैंग का जो कारोबार है, कई पेपर लीक में इस गैंग का नाम आ चुका है। मेरठ के रवि अत्री से लेकर के और संजीव मुखिया, संजीव मुखिया इसके पहले भी गिरफ्तार हो चुका है सिपाही पेपर लीक कांड में, उसका बेटा बीपीएससी पेपर लीक कांड में अभी भी बेऊर जेल में बंद है। तो क्या हर पेपर लीक कांड में इस लर्न तथाकथित लर्न प्ले स्कूल का इस्तेमाल सेफ हाउस के रूप में होता रहा है? लेकिन पहली बार TV9 भारतवर्ष, जैसे TV9 भारतवर्ष ने तमाम खुलासे किए, एनएच के गेस्ट हाउस तक पहुंचा, पत्र संख्या दिखलाया और वहां पर किसी मंत्री जी की सिफारिश से वो गेस्ट हाउस बुक हुआ है, ये सबसे पहले TV9 भारतवर्ष ने दिखलाया। उसी तरह से TV9 भारतवर्ष के कैमरे तक सबसे पहले लर्न प्ले स्कूल तक TV9 की पहुंच, और हम TV9 भारतवर्ष इस प्ले स्कूल को, जिसे सेफ हाउस नाम दिया था सॉल्वर गैंग ने, जिसे सेफ हाउस यहाँ पे बना रखा है, उस सेफ हाउस तक TV9 भारतवर्ष की पहुंच सिर्फ इसलिए क्योंकि इस पूरे मामले की हर कड़ी, हर तहकीकात, हर वो बात जो आपको जाननी चाहिए, जो हमारे छात्रों के भविष्य के साथ जुड़ा हुआ है, उस गैंग के हर ठिकाने, हर हाउस और हर अड्डे तक हमारी पहुंच। कैमरामैन कुणाल के साथ रूपेश कुमार, TV9।